स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम एक मुलाकात नेताजी के साथ। आज बात करेंगे हरियाणा के विधानसभा चुनाव में आखिर ब्राह्मण समाज की क्या भूमिका है। उसके नजदीक यदि हम जाएं तो बात करेंगे गुरुग्राम की विधानसभा की। गुरुग्राम में जब कहा जाता है कि ब्राह्मण समाज एकत्रित हुआ तो ब्राह्मण समाज ने कहा कि ऐसे नेता को चुना जाए जो ब्राह्मण समाज से हो। हमने तमाम अन्य समाज के लोगों को पहले मौका दिया, इस बार सभी नेशनल पार्टी की जिम्मेदारी बनती है कि ब्राह्मण समाज के किसी व्यक्ति को इस बार दावेदारी दी जाए। ऐसे में आज हमारे साथ स्टूडियो में वह शख्सियत मौजूद है, मैं परिचय थोड़ी देर में कराऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं उस शख्स की कहानी कि जिस तरीके से वर्ल्ड ब्राह्मण फेडरेशन ने ये आगे आकर कहा कि एक आवाज उठने लगी कि ब्राह्मण समाज का चेहरा दावेदारी देने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने मुकेश शर्मा को चेहरा तो बनाया, जिसके बाद पार्टी में एक बगावत की हवा भी चालू हुई, जहां से जीएल शर्मा जो गुरुग्राम की सीट से भाजपा की दावेदारी करने की बात कर रहे थे, उन्होंने भी कांग्रेस का दामन थामने की बात कहीं ना कहीं चलने लगी। मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं वर्ल्ड ब्राह्मण फेडरेशन के प्रेसिडेंट शशिकांत शर्मा जी। बहुत बहुत स्वागत है शर्मा जी आपका।
नमस्कार, धन्यवाद।
बड़ा सवाल जो है वो लगातार अब चलने लगे हैं, उछलने लगे हैं। आपने बीते दिन पहले एक समय आ गया था जब वर्ल्ड ब्राह्मण फेडरेशन के सभी संगठनों ने मिलकर यह आह्वान किया पार्टी से कि कोई भी नेशनल पार्टी हो, चाहे फिर वह कांग्रेस हो या भाजपा, मौका दे किसी ब्राह्मण समाज को। अब भाजपा ने तो अपने पत्ते खोल दिए हैं, तो ऐसे में क्या लगता है कि आप ब्राह्मण समाज को मौका मिलने के बाद ब्राह्मण समाज किसकी तरफ रुझान करने वाला है?
ब्राह्मण समाज ने जैसे कि हमने मांग रखी थी कि राष्ट्रीय पार्टियां हमें टिकट दे, तो हम अपने समाज के व्यक्ति को यहाँ से जिता कर भेजेंगे।
जी,
तो हम हम बड़े खुशी के साथ ये चाहते हैं कि भाई यहाँ से मुकेश शर्मा जी को टिकट मिली है, भाजपा ने दी है टिकट, तो भाजपा का समर्थन करेंगे, मुकेश भाई का समर्थन करेंगे और उसको जिताकर विधानसभा में भेजेंगे गुड़गांव से।
जी, अच्छा, एक जरूरी सवाल, इस बार ब्राह्मण समाज के व्यक्तियों की यदि बात करूं तो जो अभी लिस्ट आई है, काफी चेहरों को जो है वो मौका दिया गया है, ऐसे में आप कैसे देखते हैं, इस बार भाजपा सजग हो गई है क्या ब्राह्मण चेहरों को मौका देने के लिए, या निर्णायक भूमिका में है वो इसलिए मौका मिल रहा है?
ये बात ठीक कह रहे हैं आप कि भाजपा ने इस ओर चिंतन मनन किया है और हमने भी समय समय पर आवाज़ उठाई है कि ब्राह्मणों का जो जनसंख्या के हिसाब से हमें टिकटें देनी चाहिए, क्योंकि हमें हरियाणा में जनसंख्या के हिसाब से कम आंका जाता है, लेकिन हम 15 से 18 परसेंट हैं हरियाणा के अंदर। तो हमने इसीलिए 15 से 20 टिकटों की मांग दोनों राष्ट्रीय पार्टियों से की थी। तो अभी जो पहली लिस्ट भाजपा की आई है उसमें नौ टिकटें ब्राह्मणों को मिली हैं और दो टिकटें अभी कांग्रेस ने भी दी है तीस इकतीस टिकटों में से।
जी।
तो हमें बड़ी खुशी है इस बात की कि भाई ब्राह्मण समाज के सदस्यों को राष्ट्रीय पार्टियों ने टिकटें दी हैं। तो हम अपने भाइयों को जिताकर उनको विधानसभा में भेजेंगे ताकि जो ब्राह्मणों की आवाज़ है वो विधानसभा में बुलंद हो सके, समाज को एक नए विकास और हरियाणा के एक नए विकास और आयाम को आगे ले जा सके।
अच्छा, वर्ल्ड ब्राह्मण फेडरेशन की यदि मैं बात करूं तो जो संगठन है क्या वो पूरे हरियाणा में सभी प्रत्याशियों के साथ हैं जो ब्राह्मण समाज से हैं, या फिर सिर्फ गुरुग्राम पर अभी ज्यादा महत्व दिया जा रहा है?
क्योंकि हम गुड़गांव में रहते हैं तो गुड़गांव में तो महत्व रहेगा ही इस बात का, क्योंकि इतने वर्षों में पहली बार गुड़गांव से एक ब्राह्मण प्रत्याशी को भाजपा ने टिकट दी है हमारे समाज से, तो उस ओर विशेष ध्यान रहेगा। लेकिन हमारा जो वर्ल्ड ब्राह्मण फेडरेशन है वो हमारा, मैं बता दूं कि हमारे 22 प्रदेशों में एग्जिस्ट हम करते हैं और 12 कंट्री में बाहर भी हमारा संगठन चलता है।
जी। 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 जी।
तो एक महत्वपूर्ण भूमिका रहती है वर्ल्ड ब्राह्मण फेडरेशन की समाज के मुद्दों पर। तो इसी प्रकार से हम कार्य करते हैं और पूरे हरियाणा में भी जहाँ जहाँ हमारे समाज के लोगों को टिकटें मिलेंगी, मिली हैं, हम उनको वहाँ जाएंगे और उनका समर्थन करेंगे।
एक बड़ा जरूरी सवाल, गुरुग्राम की आपने कहा हम गुरुग्राम में रहते हैं, तो गुरुग्राम से जुड़ा हुआ कि जीएल शर्मा ने पार्टी से पार्टी को छोड़कर कहा कि मैं कांग्रेस का दामन थामूंगा, और उसके बाद कुछ पदाधिकारियों ने उनके भाषण के दौरान, उनके संबोधन के दौरान जब वो भावुक होते दिखाई दिए तो उन्होंने कहा कि मैं अब इस्तीफा देता हूं। उसको आप किस नजरिए से देखते हैं? क्या ये पार्टी के लिए, भाजपा के लिए या भाजपा के प्रत्याशी के लिए मुश्किल तो की कड़ी तो नहीं बन जाएगी? कोई संभावना आपको दिखाई दे रही है ऐसी?
ये उनका निजी सोच रही है कि भाई वो भाजपा छोड़ के कांग्रेस में जाएं या भाजपा में ही रहें। इससे हमने तो उन, उनको समाज के लोगों ने उनसे आग्रह किया, अनुरोध किया कि भाई वो जब एक ब्राह्मण समाज के व्यक्ति को टिकट मिल गई है तो उनको भी उसका समर्थन करना चाहिए। वो भी आदरणीय, अगर उनको टिकट मिलती तो हम लोग उनका समर्थन करते। तो ये उनकी अपनी सोच है कि उनको किस पार्टी में जाना है। लेकिन जहाँ तक ब्राह्मण समाज का प्रश्न है, समाज से बड़ा कोई नहीं होता। वो भी हमारे समाज के अंग हैं, हम उनको भी अनुरोध कर रहे हैं।
तो अभी आपकी बात हुई, अनुरोध किया उनसे, बोल बातचीत हुई?
हाँ, उनसे उनसे समाज के लोग कल भी मिल के आए थे और उनसे अनुरोध किया है कि भाई जब एक राष्ट्रीय पार्टी ने टिकट दे दी है, अगर आपको टिकट मिलती तो हम आपका भी पूरी खुले रूप से समर्थन करते। तो भाई मुकेश को मिली है, वो भी आपका समाज है, सब भाई है। तो मैं तो ये कहता हूँ समाज से बढ़कर कोई नहीं होता।
हमारे यहाँ तो हमारे पिताश्री बोलते थे कि जो समाज का सम्मान है वो सबसे बड़ा सम्मान है, उसमें ये राजनीतिक कुर्सियाँ, एमएलए, एमपी भी कुछ नहीं है। तो समाज को सर्वोपरि देखते हुए, रखते हुए हमें अपने समाज के व्यक्ति को आगे बढ़ाना चाहिए।
तो यानी मान लिया जाए कि जो सभी संगठन है वो पूरी तरीके से मुकेश शर्मा के पक्ष में खड़े हैं?
बिल्कुल, भाई मुकेश शर्मा के पक्ष में खड़े हैं। और मैं एक बात और कहना चाहूँगा आपके माध्यम से कि ब्राह्मण ने हमेशा समाज को, देश को कुछ ना कुछ दिया ही है, चाहे वो सनातन पद्धति हो, संस्कृति हो, वेद, उपनिषद, आयुर्वेद और संगीत।
जी।
तो भारतीय संस्कृति और सभ्यता को बचाने वाला, उनको पोषित करने वाला ब्राह्मण समाज है। और गुड़गांव से तो भाई चार बार तो पंजाबी समुदाय का एमएलए रहा, विधायक रहे, फिर जाट समुदाय से भी एमएलए रहे, फिर पंजाबी समुदाय से भी एमएलए रहे और वैश्य समुदाय से भी एमएलए रहे। तो हमने हमेशा हर समुदाय का साथ दिया है। तो आ, अब हमारी बारी है, तो हमें सबका साथ चाहिए। तो हम सर्व समाज से अपील भी करते हैं और हमें समाज का साथ, सर्व समाज का साथ भी मिल रहा है, ऐसी बात नहीं है।
जी आ, मेरा एक अंतिम सवाल, आ, ब्राह्मण समाज की आपने बात की, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बात कही कि तकरीबन एक से एक लाख से लेकर सवा लाख वोटर जो है वो ब्राह्मण मतदाता है, तो क्या लगता है कितना मतदाता जो है वो मतदान करने वाला है मुकेश शर्मा के पक्ष में?
ब्राह्मण समाज तो हंड्रेड परसेंट मुकेश भाई के पक्ष में मतदान करेगा और और समाज के लोग भी हमारे साथ मिलकर मतदान करेंगे और भारी बहुमत से हम भाई मुकेश शर्मा को जिताएंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। खैर, यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा गुरुग्राम की सीट पर आखिर मतदाता किसके पक्ष में जाएगा। मतदान के दौरान मतपेटी में कैद वो मतदान वाले पक्ष में एक समाज में जुड़ा हुआ हिस्सा जरूर दिखाई देगा कि अगर मैं वो वैश्य समाज की बात करूं, मैं ब्राह्मण समाज की बात करूं या अन्य किसी समाज की बात करूं। आप देखते रहिए मेरे साथ हमारा खास कार्यक्रम एक मुलाकात नेताजी के साथ। धन्यवाद।